कुरोना संक्रमण की वच्छा से देश भर में लाखों लोग मारे गए हैं इस बीच हजारों बच्चे अनात हो चुके हैं क्यूंकि उनके माता पिता की कुरोना से मौत हो गई है इनके अलावा हजारों बच्चे अब सिंगल पेरिंट के साहरे रह गए हैं कई ऐसे बच्चे भी हैं जिनके माता पिता नहीं उन्हें छोड़ दिया है राश्ट्रिय बाल अधिकार संरक्षन आयोग के सुप्रीम कोट में दाखिल एक हलफ नामे से पता चला है कि मार्च 2020 से 29 माई 2021 तक 9346 बच्चों के पेरिंट की संक्रमर से मौत हो गई है हाला कि ये वो आंकडे हैं जो आपचारिक तोर पर दर्ज किये गए हैं जबकि संभावना है कि ऐसे बच्चों की संख्या और भी अधिक हो सकती है इन बच्चों में 1742 ने अपने माता-पिता दोनों को खो दिया है 7464 बच्चों की जिम्मेदारी सिंगल पेरिंट पर आ गई है जबकि 140 बच्चों को छोड़ दिया गया है बाल अधिकार संरक्चन आयो के आंकड़े के मुताबिक बच्चे जिन्होंने कुरुना के कारण माता-पिता या इनमें अपने किसी एक को खो दिया है या उन्हें छोड़ दिया गया है इनमें से 56 फीजदी 4-13 साल के है संक्रमन की वज़ा से माता-पिता को खोने वाले बच्चों में से 788 की उम्र 3 साल से भी कम है 5,226 बच्चों की उम्र 4-13 साल और 3,332 बच्चों की उम्र 14-17 साल के बीच है 9,346 बच्चों में 4,860 लड़के और 4,486 लड़किया है मौजूदा समय में इनमें से 6,612 बच्चे सिंगल पेरिंट के साथ रह रहे हैं 1121 बच्चे गार्चन और 985 बच्चे परिवार के किसी एक सदस्य के पास है इनके अलावा 275 बच्चे चिल्डरिन होम्स, 78 अनाथाल्यों, 18 ओपन चल्टर होम्स और एक अब्सर्वेशनल होम में है अगर राजवार आंकडे देखें तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा 2110 बच्चों ने दोनों माता पिता या किसी एक को खो दिया है इसके बाद बिहार में 1327, केरल में 952, महराष्ट में 796, हर्याना में 776, मध्रप्रदेश में 712, हिमाचल प्रदेश में 562 ऐसे बच्चे हैं इनके अलावा गुजरात में 434, जमुकश्मीर में 376, चत्यसगड में 190, तमिलनाडू में 190, राजस्थान में 157, आंतरप्रदेश में 116 और पंजाब में 115 बच्चों ने माता पिता या दोनों में किसी एक को संक्रमण के कारण खो दिया है कुरोना की वज़ा से माता पिता को खोने के बाद भी इन बच्चों की स्कूल सिक्षा में बाधा ना आएं, इसके लिए उच अदालतों और सुप्रीम कोट ने राज्य और केंदर सरकारों को बच्चों को आर्थिक मदद पहुचाने के निर्देश दिये हैं NCPCR ने राज्य सरकारों को कुछ सुझाव दिये हैं, जिसके जरीए ये सुनिश्चित किया जा सके कि अनात हुए बच्चों की सिक्षा जारी रहे आयोक का राज्य सरकारों और जिला सिक्षा अधिकारियों को सुझाव है कि RTE Act के तहट प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले ऐसे बच्चे जिनके माता पिता या घर में कमाने वाले अभिभावक की मौत हो गई है, उनकी प्राथमिक सिक्षा का खर्च राज्य सरका के लिए PM Care Fund से 10 लाख रुपए की आर्थिक मदद सहित कई घोशनाएं की हैं, तमिलाडू सरकार ने कोरोना की वज़ा से अनात हुए बच्चों के लिए 5 लाख रुपए की रकम का एलान किया है, ये रकम बच्चे को 18 साल तक होने पर ब्याज सहित दी जाएगी, करनाटक स सरकार ऐसे बच्चों के केर टेकर या फिर अभीभावक को 3500 रुपए हर मेहने देगी, त्रिपुरा सरकार ने 18 साल के होने तक इन बच्चों को हर मेहने 3500 के आर्थिक मदद का एलान किया है, इनके अलावा हर्याना, गुजरात और उत्तर प्रदेश जैसे राज्चों ने ट्वआ रोट ग्लावक सmaया चा इनके अलावक को 3500 के बच्चों के बेंगा हर देख कर ले टेकर के आरने अलावक के घूरा बच्चों कि ने जैसे प दो उत्तर रहजावक को 3500 रुड़ स्दंब प्रुब कुदी त